Uttarakhand में भारतीय जनता पार्टी ने शानदार जीत दर्ज की है, लेकिन अब अटकलें तेज हो गई हैं कि Uttarakhand का मुख्यमंत्री कौन होगा। लगातार विधायक, नेता, मंत्री दिल्ली में डेरा डाले हुए हैं कि आखिरकार शीर्ष नेतृत्व किसे मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी देता है। इस वक्त हमारे साथ Uttarakhand से नवनिर्वाचित विधायक विनोद जी मौजूद हैं। विनोद जी, सबसे पहले तो हम आपको शुभकामनाएं देंगे कि आप इतने मतों से जीत करके आए हैं और दिल्ली में मौजूद हैं। क्या लग रहा है, कौन मुख्यमंत्री होगा?
पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है, ये तो राष्ट्रीय नेतृत्व, शीर्ष नेतृत्व तय करेगा। और जहाँ तक आपने कहा कि सरकार हमारे यहाँ पर बनी है Uttarakhand में, तो निश्चित तौर पर मोदी जी का जो नेतृत्व पूरे देश के अंदर और जिस तरीके से पूरे देश को बहुत तेज़ी से आगे ले जाने का काम कर रहे हैं, और अपने Uttarakhand के दृष्टिकोण की मैं बात करूँ, हमारे इस तरीके से ऑल वेदर रोड की हम बात करें, मोदी जी ने जो रेल कर्ण प्रयाग रेलवे लाइन देने का जो काम किया, और बहुत सारी योजनाएं जैसे खाद्यान्न योजना केंद्र सरकार ने दी है और राज्य सरकार ने भी कई बहुत सारी योजनाएं चलाई, जैसे टैबलेट योजना चलाई। तो निश्चित तौर पर जो राष्ट्र नेतृत्व देश को जिस तेज़ी से आगे ले जा रहा है, तो जनता ने एक बार पुनः मोदी जी पर विश्वास अर्जित किया है, Uttarakhand के नेतृत्व पे विश्वास अर्जित किया। तो एक बार पुनः मैं आपके चैनल के माध्यम से अपने Uttarakhand के अध्यप्रयाग की जनता का तहे दिल से धन्यवाद देता हूं कि जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी को पुनः पर मौका दिया है।
विनोद जी, अगर बात की जाए तो 19 तारीख को आपके यहाँ जो केंद्रीय मंत्री हैं धर्मेंद्र प्रधान जी, वो पर्यवेक्षक बन करके जा रहे हैं, विधायक गणों से बात करेंगे। क्या लगता है कौन सा ऐसा चेहरा है जो मुख्यमंत्री का सबसे प्रबल दावेदार है? माना जा रहा है कि विधायक गण ही तय करेंगे कि कौन मुख्यमंत्री चेहरा हो, तो आप भी एक विधायक हैं, क्या कहेंगे?
देखिए, ये मैंने आपसे कहा, ये हमारी पार्टी में एक सामूहिक निर्णय होता है, निश्चित तौर पर पार्लियामेंट्री जो तय करेगी वो सबके सामने आ जाएगा।
तो यानी अभी आप कुछ नहीं कहेंगे कि मुख्यमंत्री चेहरा कौन होगा। क्या लगता है कि पुष्कर सिंह धामी मुख्यमंत्री चेहरा हो सकते हैं दोबारा, या फिर जो रेस में नाम चल रहे हैं जैसे सतपाल महाराज, अनिल बलूनी और आपके मदन कौशिक, कई नाम चल रहे हैं, तो इन नामों पर भी क्या विधायक चर्चा कर रहे हैं?
देखिए, जो आपने कहा ये विधायक है, विधायक से पहले सब लोग कार्यकर्ता, निश्चित तौर पे विधायक और कार्यकर्ताओं में से ही मुख्यमंत्री बनेगा।
तो आपने देखा हमारे साथ नवनिर्वाचित विधायक विनोद जी थे, जिन्होंने कहा कि शीर्ष नेतृत्व जो भी निर्णय लेगा वो विधायकों को मान्य है, और उन्होंने कहा कि Uttarakhand की जीत कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री के विकास कार्यों की जीत है। दिल्ली से वीडियो जर्नलिस्ट कुलवंत सिंह के साथ बलराम पांडे, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।